हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हैं दोस्त? जय हिंद, जय भारत। आज का सब्जेक्ट दोस्त हिंदी का है, तो आप सभी बच्चा पार्टी से मेरा निवेदन है दोस्त, जो 2023 में एग्ज़ाम देने वाले हैं माय डियर फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं स्क्रीन पे यह आप लोगों के लिए नया सिलेबस है दो जो कि 2023 में आने वाला है, ठीक है माय डियर। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को जरूर देखें भाई, अच्छा लगे तो कॉपी में नोट करें और उसी सिलेबस के अनुसार अपनी हिंदी को तैयारी करें। ये गारंटी है दोस्त कि आप 90 प्लस मार्क्स ला सकते हैं, बशर्ते कि कंडीशन ये है कि आपको इन सिलेबस के अनुसार ही काम करना पड़ेगा, ठीक है दोस्त। तो चलिए प्यारे छात्र देखते हैं सिलेबस आपका हिंदी है, देख लीजिए 100 मार्क्स है, देख लीजिए यहाँ पे 100 मार्क्स। अगर आपका पेपर दोस्त हंड्रेड, हंड्रेड मार्क्स का आता है तो सबको पता है कि पहले कोविड के चलते जो पढ़ाई में डिस्टर्बेंस होता था, उसी के लिए हमारा गवर्नमेंट ने क्या किया था कि ऑब्जेक्टिव देता था 100, लेकिन अब आपका ऑब्जेक्टिव आने वाला है 60, 60 ही ऑब्जेक्टिव रहेगा दोस्त, मात्र 60, और सब्जेक्टिव तो रहता ही है 50। तो ये ऑब्जेक्टिव में 60 में से आपको बनाना है कितना, 50। तो ये देखिए माय डियर, पहले हम लेकर चलते हैं दोस्त ऑब्जेक्टिव के लिए क्या क्या करना है। तो देखिए यहाँ पे व्याकरण विभाग से 35 क्वेश्चंस रहेगा और आपके जो बुक है दिगंत जिसको बोलते हैं, जो किताब है आपका हिंदी का, उसमें से 25 क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। अब बनाना तो 50 ही है आपको, तो आप चाहें तो 30 इसमें से बनाइए, 6 को छोड़ 29 से बनाइए, इसमें से 21 बनाओ, ना मन करे तो इन 60 को मिला के 10 छोड़ दो, इसमें से माइनस कर दो 10 और 50 बना लो कुछ भी, ठीक है। अब जो ये क्वेश्चन पूछेगा दोस्त 50, यानी जो 50 ऑब्जेक्टिव आएगा, और ये देखिए इसमें 17 आपका टोटल बाबू 17 क्वेश्चन है व्याकरण से और 33 क्वेश्चन है पुस्तक से, ठीक है। कुल मिलाकर 50 है और ये बनाना इसमें से 50 है। 50 50 जब दोनों मिलाते हैं तो कितना होता है माय डियर, 100 होता है, जो कि एग्जाम में बनाना है, ठीक है। अब देखते ये है कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में कौन कौन से चैप्टर को आप टच करेंगे भाई साहब, तो आप टोटल ग्रामर यानी कि आप 50 में 50 और सब्जेक्टिव भी 50 में 50 बना सकते हैं। उसके लिए जानने के लिए और देखने के लिए, समझने कैसे पढ़ें कैसे बनाएं, उसके लिए वीडियो आपको अंत तक देखना पड़ेगा माय डियर। बस बच्चा पार्टी अंत तक देख लीजिए, ठीक है। यहाँ देखिए हाथ से लिखे हैं दोस्त, अपने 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 हाथों से, इसलिए हो सकता है थोड़ा सा आपको दिक्कत हो। कर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है माय डियर 35, ओके, जिसमें व्याकरण है 35, मैं 60 है टोटल, जिसमें 35 व्याकरण और, और 25 पुस्तक है। तो पहले व्याकरण में ये क्या करना है, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द आता है। जैसे मान लीजिए कि कोई दे देगा आपको कि ऐसी औरत जिसके पति मर गए उसको एक शब्द में क्या बोलते हैं, तो विधवा। इस प्रकार से क्वेश्चन दोस्त देगा तीन गो, ठीक है। तो जोड़ते जाइए, विलोम शब्द का मतलब होता है my dear opposite word, यानी उल्टा, विपरीतार्थक, यानी ये चार देगा। पर्यायवाची समानार्थक, ये चार नंबर। विशेषण, विशेषण वह होता है जो संज्ञा सर्वनाम के साथ रहकर उनकी विशेषता को बतलाए, ठीक है, ये चार नंबर। संधि विच्छेद, दो वर्णों के मेल से होने वाले जो विकार उत्पन्न होते हैं, परिवर्तन होते हैं, उसको संधि बोलते हैं। लिंग निर्णय बताना है बाबू दोस्त, आता है कि यह दिया हुआ शब्द स्त्रीलिंग है कि पुल्लिंग है। मुहावरा, नाको चने चबाना, धूल चाटना, ये सब मुहावरा है। कमर कस लेना। समास, आप पढ़े होंगे समास, ठीक है, समास तीन होते हैं। उपसर्ग दो, यानी समास तीन नहीं होते, समास का तीन क्वेश्चन पूछेगा। उपसर्ग दो पूछेगा my my dear, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सब पढ़ना है आपको ग्रामर में। प्रत्यय पूछना है, संज्ञा, सर्वनाम, ये आपके दोस्त देख लीजिए ग्रामर का सेक्शन है, ठीक है। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द, विशेषण, संधि विच्छेद, लिंग निर्णय करना है, मुहावरा, समास, उपसर्ग, प्रत्यय, संज्ञा, सर्वनाम, ठीक है। अब आइए आपके किताब से कौन कौन से भाग आते हैं। सबसे पहले गद्यखंड। गद्यखंड का मतलब होता है my dear कहानी वाला जो होता है चैप्टर, ठीक है, उससे तेरह क्वेश्चन रहेगा और काव्य खंड से बारह, तेरह बारह मिला कितना होता है पच्चीस, तो इधर पच्चीस हो गया और ये हो गया भाई साहब आपको कुल मिलाकर ये कितना पूछेगा पच्चीस, तो ये हो गया पैंतीस, ये तो पैंतीस और पच्चीस होता है साठ और बनाना कितना है पचास। अब ये दोस्त आपका ये जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन है भाई साहब, इस पर थोड़ा ध्यान देते हैं। व्याकरण से कुल अंक सत्रह ही पूछता है, जिसमें निबंध होता है दोस्त छह गो निबंध देगा। हो सकता है आपका कोविड नाइन्टीन हो, पुस्तकालय हो, हमारा गांव हो, कुछ भी दे सकता है दोस्त, आपका बेरोजगारी हो सकता है। छः गो यानी कि यानी दोस्त निबंध छः पूछता है, लेकिन जवाब देना है कितना का दोस्त, एक, ठीक है, और एक ही आठ नंबर का होता है। पत्र और आवेदन ये दो होते हैं, लिखना तो एक ही है इसमें से, और ये पांच नंबर का होता है, या तो पत्र लिखिए या आवेदन लिखिए, ठीक है। संक्षेपण भी बहुत अच्छा होता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही मज़ेदार ये टॉपिक है संक्षेपण। बहुत सारे बच्चों को समझ में नहीं आता है इसलिए छोड़ते हैं, बट संक्षेपण का नियम है कि एक लंबे चौड़े गद्यांश या पद्यांश दिया जाता है, जिसमें आपको जो शब्द रिपीट होते हैं बार बार, जो शब्द बेकार में यूज किया गया उसको हटाते हैं और इम्पोर्टेंट शब्दों को, लाइन को छांट छांट कर लिखते हैं, उसको बोलते हैं हम लोग संक्षेपण। नियम बोलता है कि एक बटा तीन में बनाना है, यानी कि तीन शब्द है तो दो हटाइए, एक उसमें से लिखिए, ठीक है, यानी कि नब्बे शब्द है तो तीस शब्दों में संक्षेपण लिखना है, ठीक है। ये पूछता है दो, बनाना है एक, चार नंबर का, तो आठ पाँच देख सकते हैं, एट फाइव और फोर, यानी टोटल मिलाकर सेवेंटी नंबर, क्या होगा, व्याकरण से हो जाएगा, ठीक है।
ये देखिए आपके पाठ्य पुस्तक, ये तैंतीस नंबर के आते हैं। सबसे पहले तो दोस्त आपको गद्य पद चैप्टर जो भी आप पढ़ते हैं व्याख्या करें, उसमें दोस्त आएगा आपको चार क्वेश्चंस की संख्या चार होगी, बनाना दो है, एक गद्य से और एक पद से, आठ नंबर का आएगा, एक गद्य से और एक पद से यानी कविता से और एक कहानी से, ठीक है। <clears throat> लघुत्तरीय प्रश्न छोटा सा होता है, छोटा छोटा जवाब देना होता है, दस क्वेश्चन रहेंगे, एक क्वेश्चन दो नंबर का होता है, आपको किन्हीं पांच प्रश्नों का जवाब देना है और उसमें से आ, आपको दो दो नंबर का एक क्वेश्चन होगा, तो फाइव इंटू टू आपका ये टेन मार्क्स मिलता है। बहुत इंपॉर्टेंट ये दोस्त, इसलिए मैं बोलता हूँ बार बार किताब को ठीक से पढ़िए, <clears throat> किताब ठीक से पढ़ोगे गारंटी ये सब मार्क्स आ जाएगा। जो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होता है my dear, ये ये पूछता है छः, जवाब देना है तीन, एक क्वेश्चन होता है my dear देख लीजिए पाँच नंबर का, तो ये टोटल मिलाकर पंद्रह हो गया। तो देख सकते हैं पंद्रह, और ये देख सकते हैं आप यहाँ पे पंद्रह दस आठ, कुल मिला के तैंतीस नंबर। तो ये हो गया तैंतीस और ये हो गया आपका व्याकरण सत्रह, तो तैंतीस और सत्रह ये मिला कितना हुआ फिफ्टी, यानी कि हमारा सब्जेक्टिव कितना हुआ फिफ्टी, और ये फिफ्टी लिखना ही है हर हाल में, तब जाकर आप नाइन्टी प्लस मार्क्स लाओगे। सब्जेक्टिव में एकदम बिल्कुल फिफ्टी होना चाहिए, ये ऑब्जेक्टिव है। और ऑब्जेक्टिव में दोस्त आपसे रिक्वेस्ट है, इतना पढ़ो, बढ़िया से बुक पढ़ो, ग्रामर कितना बढ़िया से पढ़ो, व्याकरण, हिंदी व्याकरण, कि आपका पचास में पचास आए, एक भी कम ना हो। ओके my dear, तो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे दोस्त, ये आपका बना दिए टोटल, देख लीजिए कैसे कैसे बनाए हैं यहाँ पे, यानी ये ऑब्जेक्टिव पचास बनाना तो पचास है, सब्जेक्टिव पचास, दोनों पचास पचास को मिला कितना हो गया यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्त, ये सौ हो गया, ये पचास, ये पचास जुड़ गया जो कि एग्जाम में बनाना है। अब ये सब्जेक्टिव हो गया और ये ऑब्जेक्टिव हो गया, ठीक है। तो बढ़िया से पढ़िए बच्चा पार्टी, और जहाँ भी दिक्कत हो पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए। Telegram knowledge sir English classes के नाम से चलता है, बाबू लिखिए ऊपर knowledge sir Telegram, knowledge sir English classes, knowledge sir English classes के नाम से चलता है। आप तो पहले टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए और फटाक से पीडीएफ को प्राप्त कीजिए, ठीक है। तो चलिए दोस्त बच्चा पार्टी, अब इसी के साथ वीडियो को हम यहीं पे रोक रहे हैं, और आप इस अपने सिलेबस को जरूर कॉपी में लिख लीजिए my dear, और इसी के अनुसार अपनी तैयारी कीजिए, ठीक है बच्चा पार्टी। कोई दिक्कत? चलिए ओके बाय, गुड डे।